नमस्ते जी, Ayurved Samadhan में आपका स्वागत है। मैं वैद्य सुखदेव शर्मा, आयुर्वेदाचार्य। आज हम आपको बी पी और कोलेस्ट्रॉल के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि कोलेस्ट्रॉल पैदा कैसे होता है। इस कोलेस्ट्रॉल पैदा होने का सबसे बड़ा कारण ये है, हम जो खान पान करते हैं वो खान पान में दो क्रियाएं होती हैं हमारे में, एक पाचन और एक सड़न। पाचन को कहते हैं डाइजेस्टिव और सड़न को कहते हैं फर्मेंटेशन। जो फर्मेंटेशन होती है, जो सड़न होती है, उससे तो गंदगी पैदा होती है, जिसमें कोलेस्ट्रॉल हो गया, यूरिक एसिड हो गया, इस तरह की चीज़ें पैदा हो जाती हैं। और जो पाचन होता है उससे हमारी धातुएं बनती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये सातों धातुएं हमारे पाचन क्रिया से ही बनती हैं। जब हमारी पाचन क्रिया प्रॉपर चलती है तो हम अच्छे से अपना शरीर को मेंटेन करते हैं। जब सड़न पैदा होती है तो कोलेस्ट्रॉल वगैरह बढ़ जाते हैं। इसलिए सबसे पहले हमें यह है, एक हमें सड़न पैदा नहीं होनी चाहिए, खाना हमें पचना चाहिए। जब हमारा खाना पचेगा तो हमें कोलेस्ट्रॉल कभी भी जीवन में पैदा नहीं हो सकता। जब हमारा खाना सड़ेगा तो हमें कोलेस्ट्रॉल वगैरह जो सड़न है, जो गंदे कोलेस्ट्रॉल है वो बढ़ते चले जाएंगे और जो ठीक चिकनाई है शरीर में चाहिए वो हमारी पैदा नहीं होगी। तो इसलिए सबसे पहले हमें पाचन क्रिया का ध्यान रखना जरूरी है, नंबर एक। दूसरा ये है, जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो बी पी भी हमारा हाई रहना शुरू हो जाएगा। कोलेस्ट्रॉल के कारण जो धमनियां होती हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल एक चिकनाई है वो जम जाती है, और जब वो जम चिकनाई को जम जाती है धमनियों में तो सुकड़ जाती हैं, वो उनमें जगह कम रह जाती है, तो ब्लड का प्रेशर यानी हाई ब्लड प्रेशर उसी से बनता है। और हाई ब्लड प्रेशर होने के बाद फिर हमें जो ब्रेन हेमरेज हो जाते हैं, हार्ट अटैक हो जाते हैं, उनके कारण भी यही है। इसलिए मैंने आपको ये बताया है कि सबसे पहले हमें अपना कोलेस्ट्रॉल नहीं बनने देना है, नहीं जमने देना है, सड़न पैदा नहीं होने देनी है। सबसे पहले हमें समाधान इसका करना है। जब हमारा ये समाधान हो जाता है, उसके बाद अगर किसी को कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ी हुई है तो उसके लिए हम आपको उपचार बताएंगे, nuskhe बताते हैं। उसके nuskhe क्या हैं? सबसे पहले तो हम आपको देसी nuskhe बताते हैं। वो देसी nuskhe ये हैं, एक हमें सेब का सेवन सुबह खाली पेट करना है। सुबह सेब का सेवन कर सकते हैं, अन्यथा हम सेब का सिरका भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। सेब का सिरका अगर सुबह शाम दोनों टाइम पिया जाएगा तो उससे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होगी हमारी और धमनियां खुलनी शुरू हो जाएंगी। ये ब्लॉकेज को भी खोलता है सेब का जो सिरका होता है। दूसरा, जिंजर का सेवन हमें करना बहुत ज़रूरी है। अदरक, अदरक का सेवन करने से हमें कोलेस्ट्रॉल नहीं बनता है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटना शुरू हो जाती है इससे जो है। इसके अलावा मैं आपको कुछ चीज़ें जो दोनों चीज़ों में काम करेंगी वो आपको लिखवाता हूँ, वो आप नोट कर सकते हैं। अर्जुन की छाल 100 ग्राम, जटामासी 20 ग्राम, शंखपुष्पी 100 ग्राम, ब्रह्मी 100 ग्राम, इन सबको कूट पीस करके आप तैयार कर लें। इनको तैयार करके मोटा मोटा कूटना है, इसको बारीक चूर्ण नहीं बनाना इनका। इसमें से आधा चम्मच आप चाहो तो एक गिलास पानी में उबाल करके आधा गिलास रहने पे छान के पी सकते हो। ये बीपी को भी कंट्रोल करेगा, आपके हार्ट में जो ब्लॉकेज है उसको भी सही करेगा और दिमाग को भी सही करेगा। ये मस्तिष्क रोग के लिए और हृदय रोग के लिए दोनों के लिए बहुत ही बेहतरीन nuskha है। इसको हम दूध में भी उबाल करके ले सकते हैं। चाय ना पी करके अपने दूध में एक गिलास दूध में आधा चम्मच डालें, उस दूध को उबालना है अच्छी तरह से, और जैसे चाय की पत्ती को उबालते हैं उस तरह से दूध में उबालना है। उबाल के छान करके इसको पीना सुबह शाम दोनों टाइम। इसके साथ मैं आपको कुछ शास्त्रोक्त दवाई बताता हूँ। प्रभाकर बटी एक आती है, एक एक गोली सुबह शाम इसी के साथ ले सकते हैं हम। एक सर्पगंधा घनबटी, इसको हम इसी के साथ ले सकते हैं। ये दोनों चीज़ें इसके साथ ली जा सकती हैं। और पीने में हम अर्जुनारिष्ट का सेवन भी कर सकते हैं। खाने के बाद 20 ग्राम सुबह 20 ग्राम शाम को बराबर जल मिला करके दोनों टाइम हम अर्जुनारिष्ट पी सकते हैं इसके लिए। और कोलेस्ट्रॉल के लिए इसके अलावा सुबह सुबह उठते ही उठते हम चार कली लहसुन की छील करके गर्म पानी के साथ सटक सकते हैं। लहसुन भी बहुत ही बेहतरीन है कोलेस्ट्रॉल को कम करने में। अच्छा, इसके अलावा आप आ जाइए पाचन क्रिया के लिए। पाचन क्रिया के लिए खाने के बाद सौंफ और जीरा, तीन ग्राम सौंफ, तीन ग्राम कच्चा जीरा, ये दोनों चीज़ें खाने के बाद दोनों टाइम चबानी है। इससे हमारी पाचन क्रिया सही रहेगी और हमारा खाना सड़ेगा नहीं। ये खाने को सड़ने नहीं देता है। जब खाना नहीं सड़ेगा तो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा हमारी नहीं बढ़ेगी। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए <clears throat> मॉर्निंग वॉक बहुत ज़रूरी है। सुबह मॉर्निंग वॉक करना, पसीने जब आएंगे तो हमारा कोलेस्ट्रॉल, पसीने से भी हमारा कोलेस्ट्रॉल डाउन होता है। आज की वीडियो में इतना ही। नमस्ते।